नमस्कार, सलाम। NewsClick के स्टूडियो में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार Paranjoy Guha Thakurta. Good afternoon, how are you sir?
धन्यवाद सिद्धांत, आपने हमें बुलाया।
आज हम बात कर रहे हैं परंजॉय प्रधानमंत्री Narendra Modi की के यूएस दौरे के बारे में एंड स्पेसिफिकली जो प्रेस स्वतंत्रता के बारे में सवाल जो कुछ खड़े हुए हैं। UN General Assembly उन्होंने अटेंड की, वहाँ पे स्पीच दी और साइड बाय साइड दुनिया के जो विश्व के लीडर्स हैं, नेता हैं, उनसे मुलाकातें की, कुछ बायलैटरल कुछ मल्टीलैटरल, जिनमें यूएस प्रेसिडेंट Joe Biden भी मौजूद थे। तो उस मीटिंग के बाद ऐसा हुआ कि कोई सवाल जो प्रेस पूल था, जो प्रेस को वहाँ पे मौजूद था, उनसे कोई कोई सवाल नहीं लिए गए। अब ये भारत में तो 2014 से परंपरा एक तौर की बन चुकी है कि सवाल जवाब का मामला हम नहीं करेंगे। तो इस कॉन्टेक्स्ट में क्या यूएस के president Joe Biden in a sense inspired हैं, कुछ प्रेरणा ले रहे हैं Narendra Modi जो कर पाए हैं इंडियन प्रेस को के साथ?
सिद्धांत, ये जो वाइट हाउस के जो प्रेस सचिव है, महिला का नाम है Jen Psaki, उनसे कठिन सवाल उठाया गया और अमरीकी पत्रकार क्या उठाया कि अमरीकी राष्ट्रपति Joe Biden हमको सवाल उठाने का मौका क्यों नहीं दिया।
साकी या
उनके साथ में बैठे थे भारतवर्ष का प्रधानमंत्री Narendra Modi जी। तो ये सुन के मिस साकी ने बोला नहीं नहीं ऐसा बात नहीं है। उससे पहले दिन Joe Biden जी सवाल का जवाब दिया, उसके बाद भी जवाब दिया, बस इतना ही है कि एक दिन वो कोविड के बारे में कहते हैं, मगर उस दिन उन्होंने जवाब सवाल नहीं दिया।
हम्म।
तो इन्होंने नाराज हो गया और प्रेस सेक्रेटरी को बहुत सारे सवाल उठाया।
हम्म।
एक सवाल जैसे एक पत्रकार बोला कि भारतवर्ष का एक रैंकिंग होता है RSF, Reporters Sans Frontieres, Reporters Without Borders. Bharatvarsh का रैंक है 142, अमेरिका रैंक है 44।
हम्म।
तो बोला ऐसे देश के प्रधानमंत्री आपके साथ बैठे हैं और आप हम हम लोग को सवाल उठाना नहीं दे रहे।
हम्म।
और Joe Biden जी जो एक टिप्पणी किया समझ लीजिए या मजाक उड़ाया कि भारतवर्ष के जो पत्रकार है उसका व्यवहार अच्छा है अमेरिकी पत्रकारों से, they are better behaved.
पत्रकार हैं। हम्म।
ये भी उन लोग बहुत नाराज हो गया।
हम्म।
तो जब ये वाइट हाउस की जो प्रेस सेक्रेटरी Jen Psaki से यह सवाल, वो कोशिश किया सबको ठंडा करने के लिए।
हम्म हम्म
एक एक बोला कि भाई ये एक हार्ड कट है, हार्ड कट, इसका मतलब आप ज़्यादा नाराज़ मत हो जाइए,
हम्म। हम्म।
ठीक है आप पसंद नहीं करते मगर हमारा राष्ट्रपति बाइडन जी, आप स्वाधीनता, लोक माध्यम को स्वाधीनता में, स्वतंत्रता में विश्वास करते हैं और इसमें कोई दो राय नहीं है, आपका सवाल जवाब देंगे। ठीक है, एक दिन उन्होंने जवाब नहीं दिया, इस तरह से उन्होंने कोशिश किया और उन्होंने बोला कि नौ महीना हम वाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी है, 140 बार हम सवाल जवाब किया।
सवाल जवाब कर चुके हैं। हम्म। तो तो हाँ हाँ यही मैं आपसे सवाल पूछने वाला था कि नौ महीने में 140 बार आ, उनके मुताबिक हाँ।
अमेरिका का राष्ट्रपति, मगर हमारे मोदी जी एक बार भी नहीं किया।
सवाल जवाब हो चुके हैं जब जब नॉर्मल प्रेस पूल के क्वेश्चंस जो बाइडन ने उनका उत्तर दिया है या एटलीस्ट वो क्वेश्चंस एक्सेप्ट किए हैं सु, सुने हैं। आ, हमारे यहाँ क्या इसके मुकाबले चल रहा है? किन लोगों को प्रधानमंत्री को एक्सेस मिलता है सवाल पूछने का मौका मिलता है?
सिद्धांत, मेरे को कहना है कि भारतवर्ष के प्रधानमंत्री माननीय Narendra Modi जी, भारतवर्ष का पहला प्रधानमंत्री जो पत्रकार लोगों को एक खुले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस या मीडिया मीडिया कॉन्फ्रेंस में अभी तक उन्होंने नहीं किया। अभी साढ़े सात साल होने वाले हैं जो भारतवर्ष का प्रधानमंत्री उन्होंने शपथ ग्रहण किया मई 2014 में,
जी। चौदह में।
एक बार भी नहीं। जो हम कहते हैं ओपन अनस्क्रिप्टेड, ऐसा कि आप सारे पत्रकार को बोला ये जो मर्जी सवाल उठा सकते हैं।
हम्म हम्म।
हर प्रधानमंत्री भारतवर्ष एक बार ना एक बार ऐसा प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, मगर मोदी जी नहीं किया। मोदी जी चुन के लोगों को इंटरव्यू देते हैं और कौन ऐसे लोग हैं जिसको साक्षात्कार उन्होंने दिया, मैं कुछ उदाहरण देना चाहता हूँ। रजत शर्मा जी, अंजना ओम कश्यप जी, नाविका कुमार जी, राहुल शिवशंकर जी, दीपक चौरासिया जी, Sudhir Chaudhary जी, इनको इन्होंने मौका दिया उनसे सवाल उठाना।
जी।
और कैसे सवाल उठाया सब लोग को मालूम है। कठिन सवाल तो नहीं उठाते हैं, एक सवाल के बाद दूसरी सवाल जो अंग्रेजी में कहते हैं क्रॉस क्वेश्चनिंग, पलटा पलटा सवाल, ऐसा नहीं किया।
हम्म हम्म। हम्म।
और मोदी जी और ऐसे लोगों को भी इंटरव्यू या साक्षात करने का मौका दिया। बेयर ग्रिलिस का नाम आपने सुना होगा, <laughs> उनके उनको भी दिया। और हमारे एक जाने माने एक कनाडा का नागरिक है, बड़े अभिनेता है, उन्होंने कैसा सवाल उठाया, मोदी जी आम कैसे खाते हैं, आप काट के खाते हैं, चूस के खाते हैं, इस तरह से सवाल मोदी जी को किया।
हम्म। हम्म।
तो मैं समझता हूँ हमारे मोदी जी आ, कठिन सवाल पत्रकार उनसे उठाए ये नहीं चाहते हैं। तो यही ये जो अमेरिका में हमें पता नहीं है बाइडन जी अमेरिका का राष्ट्रपति क्यों वहाँ का पत्रकार लोग को सवाल उठाने का मौका दिया, बट दोनों जब एक साथ बैठे थे किसी ने उनको सवाल नहीं उठाया।
हम्म हम्म। नहीं उठाया। एंड इनफैक्ट उसके uh, बाद जो बोरिस जॉनसन जो यूके के प्राइम मिनिस्टर है, उनके साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ था कि उन्होंने ब्रिटिश प्रेस के मौजूद दो रिपोर्टर्स को सवाल पूछने का मौका दिया, लेकिन जो बाइडन ने सवाल नहीं लिए। इन अ सेंस कुछ लड़ाई तो चल रही है जो बाइडन और अ, अमरीकी प्रेस के बीच, बट वो बट I guess
मैं मैं समझता हूँ, मैं आपके साथ सहमत नहीं हूँ, क्योंकि अमेरिका का जो मीडिया है, आप देखिए जिस समय डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका का राष्ट्रपति से, उनको कठिन सवाल उठाया, बहुत सवाल उठाया बार बार, मगर उन्होंने सवाल का जवाब कैसा दिया ये अलग बात है, मगर वो भागा नहीं।
अच्छा। हम्म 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 हम्म। अलग बात है बिल्कुल। हम्म।
जो भी सवाल उठा सकते हैं, एक मिनट, दो मिनट, चार मिनट के लिए।
हम्म।
अभी बोरिस जॉनसन ने किया वो तो अलग कहानी है, मगर देखिए अगर आप सचमुच लोक माध्यम का स्वाधीनता और स्वतंत्रता में विश्वास करते हैं तो आप पत्रकार का सवाल, जितने भी कठिन सवाल उठाएं, जवाब देने के लिए आपको तैयार होना चाहिए, जो हमारे मोदी जी नहीं किया अभी तक।
हम्म। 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 नकारेंगे नहीं, बिल्कुल। हम्म।
दूसरी एक बात है, देखिए सवाल उठाना पत्रकार का काम है, विज्ञापन एजेंसी का काम और कुछ होता है, जो पीआरओ होते हैं, जो जनसंपर्क अधिकारी है, उनका काम और कुछ होता है, मगर पत्रकार का काम है सवाल उठाना।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल अलग। हम्म।
मैं नहीं कह रहा हूँ कि मानहानि कीजिए किसी का, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि आप ऐसा कुछ काम कीजिए जो आपको करना नहीं चाहिए, मगर आप सवाल उठाइए, यही आपका काम है।
हम्म हम्म।
आप कहते हैं लोकतंत्र में ये चौथा एक एक, एक fourth pillar of democracy, fourth state, एक चौथा खंभ है, तो ये ये कैसे हो सकता है अगर आप सवाल उठाने का मौका आप हमारे पत्रकार बंधु को नहीं देंगे?
मौका ही नहीं मिलेगा आपको। इसी संबंध में एक आखिरी सवाल आपसे पूछेंगे। आपके अनुभव में जैसे जो जो ये इवेंट्स हुए पिछले हफ्ते कुछ दो चार, इसके तुरंत बाद ये भी जानने को मिला कि जो प्रेस कोर के मेंबर्स हैं, जो आ, क्या कहते हैं अक्रेडिटेड जर्नलिस्ट जो हैं, वाइट हाउस प्रेस कोर के मेंबर्स हैं रेगुलर, जब ये बोरिस जॉनसन ने ये दो सवाल उठाए लेकिन बाइडन ने कुछ सवाल नहीं उठाए, तुरंत अमरीकी प्रेस वहाँ पहुँच गई कि ऐसा क्यों कि दो ब्रिटिश जर्नलिस्ट को सवाल पूछने का मौका मिला लेकिन हमारे से किसी को नहीं मिला। तो ऐसा कोई महकमा है हमारे यहाँ, कोई रिड्रेसल मैकेनिज्म है जहाँ की अगर आप पत्रकार हैं आप जा सकते हैं, कोई नहीं हो सकता है कि प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस में ना हो या प्रेस ऑफिस में हो या पीआईबी हो, कहीं आप जा सकते हैं, कह सकते हैं कि भाई क्या हो रहा है, क्यों नहीं सवाल हमें पूछने का मौका दिया जा रहा है।
देखिए ऐसा ऐसा है ही नहीं, ये कहीं भी नहीं है। जो प्रधानमंत्री है, जो राष्ट्रपति है, वो किसको मौका देगा साक्षात करने के लिए, उनके ऊपर निर्भर करते हैं, उनके जो अपने अधिकारी हैं उनके ऊपर निर्भर करते हैं। ये एक है। दूसरी बात है एक ओपन प्रेस कॉन्फ्रेंस कि बहुत सारे पत्रकार हैं और जो भी मर्जी सवाल उठा सकते हैं।
जी। हम्म
आपका एक लोकतांत्रिक अधिकार है, आपका सवाल का जवाब मैं नहीं देना चाहूँगा। जिन लोग अभी मोदी जी का भक्त है उन लोग कहते हैं कि आज हमारे देश के पत्रकार लोग बहुत दुखी है क्योंकि इससे पहले हर प्रधानमंत्री उनका अपना हवाई जहाज में ले जाते थे तो बहुत बढ़िया एयर इंडिया का, हाँ जंकेट्स बोलते थे, आप फर्स्ट क्लास में दीजिए, जितना मर्जी खाइए पिए, पांच तारा होटल में रहिए, और मोदी जी ये बंद कर दिया, इसीलिए दुखी है।
हम्म। जंकेट्स पे। हम्म। हम्म। हम्म।
मगर मैं कुछ कहना चाहता हूँ, मैं भी एक बार गया, मैं दो बार गया, एक बार नरसिंह राव के साथ और दूसरी है आ, अपना आ, विश्वनाथ प्रताप सिंह के बाद विदेश गया। देखिए सारे सवाल वापस जब आ रहे थे, जो भी मर्जी पूछ रहे थे, और ठीक है मैं मान लिया पत्रकार को बहुत कुछ मिलता है, पर ऐसे बहुत सारे समय हैं जो पत्रकार लोग अपने पैसे में होटल का खर्चा, खाना का खर्चा, सिर्फ सरकार से क्या लिया कि हवाई जहाज का खर्चा नहीं दिया। तो देखिए मैं समझता हूं कि आज भारतवर्ष में एक हमारे देश का जो लोक माध्यम है, एक बहुत बड़ा हिस्सा पत्रकारिता भूल गया, कठिन सवाल उठाना भूल गया।
हम्म।
जो जो आज लोक माध्यम का काम है, समाज का एक आईना होना चाहिए, अच्छे अच्छे सवाल उठाते रहे और एक तरह से विज्ञापन एजेंसी का काम करना शुरू कर दिया।
जी बिल्कुल। हम्म। हम्म।
इसके बहुत सारे कारण हैं, ये अलग चर्चा का विषय है, मगर ये हालत हो गया आज। तो मैं समझता हूँ और भी देशों में ऐसा स्थिति है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ भारतवर्ष में है, मगर हम अगर अपने आप को कहेंगे हम डेमोक्रेसी है, वर्ल्ड्स लार्जेस्ट डेमोक्रेसी, विश्व विश्व का सबसे बड़ा लोक माध्यम है, ये हो सकता है जब आप पत्रकार का हर सवाल का जवाब देने के लिए आप तैयार हैं और आप एक खुले प्रेस कॉन्फ्रेंस कीजिए, जो भी जो जो मर्जी सवाल उठा सकते हैं, आप जवाब देंगे नहीं या देंगे या नहीं देंगे, ये आपका अधिकार, या ये हाँ, आप ये आपका अधिकार है, मगर वो सवाल उठाने का मौका आपको देना चाहिए।
हम्म। तभी या या क्या या किस प्रकार का जवाब देंगे? जी। देना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। आ, इसी से अंत करते हैं आज के इस की इस बा, बातचीत का। आ, आपको क्या लगता है कि यूएस के कंपैरिजन में क्या हिंदुस्तान की प्रेस को ज़्यादा बेटर बिहेव्ड है या नहीं? बताइए हमें कमेंट्स में। और आ, ऐसी बातों के लिए ज्वाइन कीजिए NewsClick को।